चट पर्व या चट कार्तिक शुक्र की खस्टी को मनाये जाने वाला एक हिंदू पर्व हैं। सोड़ी के उपास्मा का यह अनुपम लोग पर्व मुख्य रूप से पूर्वी भारत के बिहार, जारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश और नेपाल के तराई छित्रों में मनाया जाता है। छट पर्वत, छट खस्टी का ब्रंश है। कार्तिक मास की अमावस्या को दिपावली मनाने के तुरंद बाद मनाये जाने वाले इस रत की सबसे कठिन और महत्यपुर्ण रात्रे कार्तिक शुक्र सस्टी की होती है। इसी कारण इस रत का नामा करण छट रत हो गया। यह पर्व वर्ष में दो बार मनाये जाता है पहली बार चैत्र में और दूसरी बार कार्थिक में चैत्र शुकल पक्ष खस्टी पे मनाये जाने वाले चट को जैती चट वो कार्थिक शुक्ल पक्ष की इस खंस्टी को मनाय जाने वाले पर्व को कार्थिक छट कहा जाता है पारवारिक सुख, सम्रिदी नुद्ध लिए यह पर्व मनाय जाता है इस पर्व को स्थ्री और पुरुष समान रूप से मनाते हैं लोग परंपरा के नुसार सुरेदेव और छटी मैया का संबंध भाई और बहन का है लोग मात्रे का खस्टी की पहली पूजा सुरे नहीं की थे छट पर्व की परंपरा में बहुत ही गयार विज्ञान चिपा हुआ है खस्टी की थी एक विशेश खोगली अवसर है उस समय सुरी की परा बैग में पृत्वी की सतह पर सामाने से अधिक मात्रा में एकत्र हो जाती है उसके संभावित को प्रभावों से मानव की यथा संभव रक्षा करने का सामारिते इस परंपरा में है छट पुजा की परंपरा और उसकी महत्र का प्रतिपादन करने वाली अनीक पॉराणी और लोक कथाएं प्रचली थें रामायन से एक मानेता के अनुसार लंका विजय के बाद रामराजी के स्थापना की दिल कार्तिक शुक्र खस्टी को भगवान ज्राम और माता सीता ने पुवास किया और सुर्य देव की आराज माजी सब्तमी को सुर्योदय के समय पुना अनुस्ठान कर सुर्य देव से आशरवाद प्राप्त किया था महाभारत पे एक अन्य मानेता के अनुसार छट पर्व की शुर्वात महाभारत काल में हुई थे सबसे पहले सुर्य पुद्र कर्ण में सुर्य देव की पुजा शुरू के कर्ण भगवान सुर्य का परम भक्त था वह प्रति दिन घंटो कमर्द पानी में खरी होकर सुरी को अर्ग देता था सुरी के क्रिपास से वह महान युद्धा बना था आज भी जट में अर्ग दान की यही पधती प्रचलित है पुरानों से एक कथा के अनुसार राजा प्रिवत की कोई संतान नहीं थी तब महर्शिक कस्यप ने पुत्रिस्टी यग्य कराकर उनकी पत्नी को यग्या हुदी के लिए बनाई गई खेर दे इसके प्रभाव से उन्हीं पुत्र हुआ परंतो वह में पैदा हुआ प्रिवत पुत्र को लेकर शम्शान गया और पुत्र वियोग में प्रान त्यागने लगे उसी वक्त भगवान की मानस कन्या देवसेना प्रकट हुई और कहा कि स्रिस्टी के मूल प्रविर्थी के छठी अंशिवत पन होने के कारण मैं खस्टी कहलाते हुँ राजन तुम मेरा पुजन करो और लोगों को भी प्रेरित करो राजा ने पुत्र इच्छा से देवी खस्टी का व्रत किया और उन्हें पुत्र रत्म के प्राप्ती हुई यह पुजा कार्दिक शुक्र खस्टी को हुई थी माता च्छटी की बच्चों तर विश्य इसक्रिपा रहती है आज भी बच्चों के जन्म के च्छटे दिन एक उत्सम मनाते हैं जिसे च्छटी कहा जाता है आस्था और विश्वास की यह कथा युगों युगों तक लोगों को च्छट व्रत की पूजन के लिए जारिक करते रही है